अब B A B com B S C और एम ए एम कॉम करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV college gate के सामने सिवान।
नमस्कार, ATN LIVE में आपका स्वागत है और मैं कैलाश कश्यप एक नई खबर के साथ आपके सामने हाजिर हूं। आज जो खबर सुर्खियां बनी हुई हैं, चाहे वो सोशल मीडिया पे हो, चाहे वो टीवी चैनलों पे हो, चाहे बिहार के किसी साइट पे हो, ये खबर आज सबसे ज्यादा तहलका मचाई हुई है कि आखिर पप्पू यादव को गिरफ्तारी क्यों की गई। गिरफ्तारी हो गई, रातों रात उन्हें पटना से मधेपुरा जेल भेजा गया, फिर वहां से उन्हें बीरपुर, जो नेपाल के बॉर्डर पे एक छोटा सा जगह है, और कहा यह जा रहा है कि उस जेल में, बीरपुर के उस जेल की दीवारें इतनी कमजोर है कि कभी भी वहां कुछ भी हो सकता है। उस जेल में कोई सुविधा नहीं है और तो और वहां पानी की सुविधा नहीं है, और पप्पू यादव को उस जेल में रखा गया। चर्चा कल दिन भर ये चलता रहा कि पप्पू यादव को किस केस में लिया गया। जब उन्हें उनके घर से पुलिस ने अपने कस्टडी में लिया तो बताया गया कि वो आपदा एक्ट के, अ, उल्लंघन की वजह से उन्हें हिरासत में लिया गया है। कुछ देर तक ये चलता रहा, फिर, अ, उन्होंने, अ, बताया कि नहीं, ये 32 साल पुराना कोई केस था और उस केस में पप्पू यादव को जेल भेजा गया। 32 साल पुराना केस, हम इस पे चर्चा बाद में करेंगे। 32 साल पुराना केस है, पप्पू यादव पे केस है, वो उन पर और भी पुराने केस हैं, वो अपराधी, अ, प्रवृत्ति के कई उन पर केस हैं। लेकिन सवाल उठता है कि पप्पू यादव, इस पप्पू यादव के गिरफ्तारी के पीछे का सच क्या है? आखिर 32 साल के बाद पप्पू यादव की गिरफ्तारी क्यों हुई? और गिरफ्तारी क्या इसलिए हुई कि वो भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता राजीव प्रताप रूडी के खिलाफ उन्होंने एक्शन ले लिया था, और एक्शन भी ऐसा जिससे राजीव प्रताप की रूढ़ी, राजीव प्रताप रूढ़ी की जो छवि थी वो दागदार हुई। हम इसे दागदार ही नहीं कहेंगे बल्कि तार तार हुई। राजीव प्रताप रूढ़ी एक अच्छे नेता हैं, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। केंद्र के मंत्री भी रह चुके हैं कई बार। लेकिन जो एंबुलेंस वाली जो घटना सामने आई, एंबुलेंस को छिपा कर रखना इस महामारी के दौर में, और जिस तरह से पप्पू यादव ने इसको उजागर किया, उसको लेकर के रूढ़ी समर्थक काफी नाराज थे। आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पे जिस तरह से रूढ़ी के पीए ने पप्पू यादव के एक समर्थक को फोन करके धमकी के साथ गाली गलौज भी दिया। चलिए, ये होता रहता है कि जो नेताओं के समर्थक हैं, जब उनके नेता पे उंगली उठती है तो उनके समर्थक गाली गलौज करते हैं। इसमें कहीं ये कोई नई बात नहीं है, और खास करके ये बिहार के लिए। हम सिर्फ कुछ बातों पे हम आपसे जिक्र करेंगे। लालू यादव पर केस था, वो कानून का मामला है, चाहे वो बत्तीस साल का हो चाहे आज का हो, अगर उन पे केस था, अगर उन पे वारंट था तो वो कानून के तहत गिरफ्तार हुए। हाँ, ये अलग बात है कि समय गलत चुना गया। इस समय के लिए सुप्रीम कोर्ट ने भी एक गाइडलाइन जारी किया है, लेकिन उसको भी फॉलो नहीं किया गया। और उसके बाद सवाल ये उठता है कि पप्पू यादव को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया, ठीक है, अच्छी बात है, कानून अपना काम किया, लेकिन तब शंका तब होती है कि ये कानून उस समय कहां चला जाता है। क्या इस कानून ने ये चेक करने का प्रयास किया कि राजीव प्रताप रूढ़ी के आ, वो जहां वो एंबुलेंस रखे गए थे, 28 एंबुलेंस, वो किसके आदेश पे रखे गए थे? और बाद में राजीव प्रताप रूढ़ी का यह कहना कि ड्राइवर नहीं मिल रहा था, ये कहीं से पचने वाली बात नहीं थी। ड्राइवरों का कोई अकाल नहीं है। तो जिन लोगों ने, मैं ये नहीं कहता कि राजीव प्रताप रूढ़ी के इशारे पे ये सब कुछ हुआ है, राजीव प्रताप रूढ़ी इसलिए दोषी बन जाते हैं क्योंकि वो सांसद हैं, वो उस जिले के प्रथम नागरिक हैं।
उनकी जिम्मेवारी बनती थी कि उनके नाक के नीचे अगर इस तरह के कोई काम कर रहा है तो उस पर कठोर कार्रवाई होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और इसीलिए शायद राजीव प्रताप रूडी भी दोषी बन जाते हैं। दूसरी घटना कि उसी एंबुलेंस से उसी राजीव प्रताप रूडी जो भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता हैं, जिनके द्वारा दिए गए एंबुलेंस में इस महामारी के दौर में मरीजों को नहीं बालू ढोया जा रहा था। ये तस्वीरें भी पप्पू यादव ने जारी, जारी की। सवाल ये उठता है कि क्या बिहार में जो एंबुलेंस है, चाहे वो किसी जनप्रतिनिधि के फंड से खरीदा गया हो, मरीजों के जगह पे बालू ढोने का काम कर हो, के लिए ये एंबुलेंस लाया गया था? और अगर ये बालू ढोआ जा रहा था तो क्या नीतीश जी ने इस पर संज्ञान लिया कि वो कौन लोग थे, किसके इशारे पे, किसके घर ये बालू जा रहा था? क्या उन लोगों को पकड़ करके सलाखों के पीछे नहीं डालना चाहिए था? लेकिन नहीं, यह संभव नहीं है, क्योंकि नीतीश जी की सरकार जो है वो खुद बैसाखी के सहारे है। कब किधर से कोई लंगड़ी लगे और सरकार को गिरते देर नहीं लगेगी। लेकिन नीतीश जी एक अच्छे नेता हैं, सुशासन के प्रतीक हैं। नीतीश जी को चाहे इसकी जो भी कीमत चुकानी पड़े, जनता देख रही है, जनता के सामने आप पूरे बिहार के मुखिया हैं, आपकी एक गलती आपको कहां से कहां पहुंचा देगी। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि जिन लोगों ने बालू को एंबुलेंस में ढोने का काम किया, जिन लोगों ने एंबुलेंस को इस वैश्विक महामारी में छिपा कर रखने का काम किया, उन्हें भी जेल में जाना चाहिए था। अब देखना है कि नीतीश जी की नींद खुलती है या कुर्सी फिर इतनी प्यारी है कि उन्हें कोई मतलब नहीं है, कोई कुछ हो कहे, बिहार के लोग जो कहना हो कह लें, लेकिन हम तो वही करेंगे जिससे हमारी कुर्सी सुरक्षित रहती है। अगर ये सोच है तो आने वाला समय बड़ा कष्टकारी होगा नीतीश बाबू के लिए।
सिवान में 24 घंटा इमरजेंसी सेवा देने वाला एकमात्र शांति हॉस्पिटल चकिया रोड सिवान, जहां पीएमसीएच पटना से आए नवजात एवं शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर आमिर अहमद द्वारा बच्चों का किया जा रहा बेहतर इलाज। हमारे यहां 18 वर्ष अर्थात शिशु से किशोर अवस्था तक का इलाज, अत्याधुनिक एयर कंडीशनड एनआईसीयू और पीआईसीयू, बड़े बच्चों का ICU, general ward and private room, बच्चों के दिमाग संबंधित सभी प्रकार के दर्द रहित टीकाकरण की सुविधा, अत्याधुनिक ventilator, HFNC, CPAP, central oxygen supply system, ABC, nebulization, radiant warmer, incubator, LED photography, multipara monitor, infusion pump की सुविधा। नवजात बच्चों के इलाज हेतु आज ही चलें शांति हॉस्पिटल चकिया रोड सिवान। संपर्क सूत्र nine five two double three zero five zero double three, seven five six one nine one nine four six two.
अगर आप चाहते हैं अपने बच्चों का सर्वांगीण विकास तो उनका नामांकन कराइए सूफिया पब्लिक स्कूल में। Affiliated to CBSE New Delhi ten plus two तक कम खर्च में वर्ल्ड क्लास एजुकेशन। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें nine one double five double nine double four double nine. में नामांकन जारी है। Sufia public school, S K G sugar mill bypass road, Siwan. Admission free for girls. हम संवारेंगे आपके बच्चों का भविष्य। हम हैं Sufia public school, S K G sugar mill bypass road, Siwan.
आभूषण की दुनिया में एक विश्वसनीय नाम न्यू भारतीय अलंकार ज्वेलर्स, हॉलमार्क जेवर के विक्रेता, सुनार टोली चौक, शांति वट वृक्ष के ठीक सामने, सिवान। हमारे यहाँ आकर्षक एवं शुद्ध हॉलमार्क जेवरों की उचित मूल्य पर खरीदारी करें। व्यवहार व विश्वास हमारी पहचान। न्यू भारतीय अलंकार ज्वेलर्स, सुनार टोली चौक, शांति वट वृक्ष के सामने, सिवान। मोबाइल नंबर नौ छः तीन एक चार शून्य दो पाँच पाँच तीन। City Montessori School admission is going on nursery to tenth on session 2021-22। नामांकन कराने पर 10 मार्च तक विशेष छूट। World class infrastructure, wifi campus, CCTV monitoring, trained and experienced faculty, language development programs, sports training, computer classes, digital classroom, exhaustive library, rich learning material, art and craft studio, director Ashok Kumar Singh. समय समय पर साइंस एग्जीबिशन का आयोजन। आज ही अपने बच्चों का एडमिशन कराएं सिटी मॉन्टेसरी स्कूल, गांधी मैदान, बुढ़िया माई मंदिर के पास, Siwan. Mobile number double nine three four nine eight nine two nine five.
विगत पंद्रह वर्षों की सबसे पुरानी exclusive showroom Shivaliya fashion Ajit complex JP Chowk Siwan. यहाँ आपको मिलेंगे Monte Carlo Spykar Jockey Van Heusen Pan America Cotton County के एक से बढ़कर एक jeans T shirt shirts formal pants ladies and gents undergarments वह भी उचित दरों पर उपलब्ध हैं। त्योहारों के रंग शिवालया फैशन के संग। लगन या त्योहारों पर ब्रांडेड कपड़ों की अगर खरीदारी करनी हो तो आज ही चले Shivaliya fashion Ajit complex JP Chowk Siwan. Mobile number double nine zero double five seven eight. बड़े बड़े महानगरों के तर्ज पर खुल गया लाइटिंग की दुनिया का बेताज बादशाह आरजेड इलेक्ट्रिकल्स, कागजी मोहल्ला मोड़, सिवान। आरजेड इलेक्ट्रिकल्स लेकर आया है एक से बढ़कर एक डिजाइनों में झूमर, wall light, fancy light, wiring materials, पंखा और कूलर। अपने मकान या दुकान या शोरूम को सजाना हो तो आज ही चले आरजेड इलेक्ट्रिकल्स, कागजी मोहल्ला मोड़, सिवान, क्योंकि इससे किफायती दरों पर कहीं भी आपको झूमर और लाइट नहीं मिलेंगे। हमारा मोबाइल नंबर है seven five four three five eight six seven eight six seven nine zero three one one six six one four. Proprietor Mohammad Arshad Hussain.